ये बीपीएससी को संवेदनशीलता दिखानी चाहिए और सत्तरवीं बीपीएससी का जो फॉर्म भराया जा रहा है उसमें सभी चीजों को एडिट करने का मौका बीपीएससी को देना चाहिए, चाहे वो परमानेंट एड्रेस हो, नाम हो, डेट ऑफ बर्थ हो, पिता का नाम हो या किसी भी तरह का सर्टिफिकेट अपडेट करने से संबंधित हो, यानी कि सभी विकल्पों, सभी सूचनाओं को एडिट करने का मौका बीपीएससी को देना चाहिए। क्योंकि अगर आप ओटीआर की व्यवस्था करते हैं तो एक बार अशुद्धि रह गई, एक बार गलती रह गई तो, तो हर परीक्षा के लिए गलती ही रह जाएगी। इसलिए सुधार का एक मौका मिलना चाहिए। हम बीपीएससी के चेयरमैन सर और परीक्षा नियंत्रक महोदय से आग्रह कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं कि सत्तरवीं बीपीएससी में एडिट का एक मौका दीजिए, वो हर तरह का एडिट कर सके। जितनी भी सूचनाएं आप मांग रहे हैं फॉर्म भरते समय, उन सभी सूचनाओं के लिए आप एडिट का मौका दीजिए। किसी अभ्यर्थी को डेट ऑफ बर्थ में गलती हो गई, किसी को नाम, अपने नाम में ही गलती हो गई, एक स्पेलिंग, एक वर्ड एक्स्ट्रा लिखा गया या एक वर्ड छूट गया या एक वर्ड गलती लिखा गया, या किसी तरह का एनसीएल, किसी को ईडब्ल्यूएस, किसी को और कोई सर्टिफिकेट अपलोड करना हो, सिक्सटी नाइन्थ में उन्होंने अपलोड किया तो उस समय के अनुसार अपलोड किया, अब उनका नया बन गया तो नया अपलोड करना चाहते हैं। परमानेंट एड्रेस किसी का पहले कुछ और था, अब मान लीजिए कहीं और वो परमानेंट निवास करने लगे तो वो अपना जो वर्तमान परमानेंट एड्रेस है वो देना चाहते हैं। एनसीएल हो या ईडब्ल्यूएस हो, ईडब्ल्यूएस उस समय सिक्सटी नाइन्थ के समय बहुत लोगों ने जो फॉर्म भरा तो उस समय के अनुसार उन्होंने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगाया था, लेकिन अभी वो सत्तरवीं का फॉर्म भर रहे हैं तो अभी के अनुसार लगाना चाहते हैं। और इसी तरह का और भी जो सूचनाएं हैं, जैसे दिव्यांगता से संबंधित है, और भी जो सूचनाएं, हर सूचनाओं को, हर विकल्पों को एडिट करने का एक मौका मिलना चाहिए। हजारों अभ्यर्थी परेशान हैं। बीपीएससी से हम ये आग्रह कर रहे हैं कि सत्तरवीं बीपीएससी फॉर्म भरने में आप सभी तरह की सूचनाओं को एडिट करने का एक मौका जरूर दीजिए, ताकि अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके और हमेशा के लिए जो अशुद्धि हो गई है वो हमेशा के लिए न रहे, बल्कि हमेशा के लिए शुद्ध हो जाए, सही हो जाए जानकारी, ताकि आगे आप ओटीआर, इसी ओटीआर की जानकारी के आधार पर आगे कोई फॉर्म भरेंगे तो उसमें कोई गलती न रहे। इसलिए अभी ही सुधार हो जाए तो हमेशा के लिए सुधार हो जाएगा। इसलिए बीपीएससी से हम ये मांग कर रहे हैं कि सत्तरवीं बीपीएससी में सभी सूचनाओं को एडिट करने का एक मौका अवश्य दीजिए, ताकि हजारों अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके। और साथ ही बीपीएससी टीआरई थ्री का जो फाइनल आंसर की जारी हुआ उसमें कई आंसर गलत दिए गए हैं, कुछ क्वेश्चन डिलीट किए गए, कुछ के आंसर गलत दिए गए हैं। तो बीपीएससी से हम ये आग्रह कर रहे हैं कि अभ्यर्थियों द्वारा जो शिकायत की जा रही है उन शिकायतों पे आप ध्यान दीजिए और फाइनल आंसर की में सुधार कीजिए। गलत आंसर पे मूल्यांकन नहीं होना चाहिए, आंसर पहले सही हो उसके आधार पे मूल्यांकन हो। एक क्वेश्चन का आंसर भी अगर गलत दिया जाता है और उसके आधार पे अगर मूल्यांकन होता है, उसके आधार पर मेरिट लिस्ट जारी होता है, तो हजारों मेरिट वाले बाहर हो सकते हैं एक नंबर के चलते, एक क्वेश्चन के चलते, एक गलत आंसर के चलते। इसलिए हम बीपीएससी से आग्रह कर रहे हैं कि बीपीएससी टीआरई थ्री के फाइनल आंसर की में जहां भी गलतियां हैं उसे सुधार किया जाए। इलेवन ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ का जीएस का एच सेट में चालीसवां नंबर क्वेश्चन यूपीआई से संबंधित है, उसमें बाकी के सेट में मॉरिशस आंसर दिया गया है, लेकिन एच सेट में इनमें से कोई नहीं आंसर दिया गया है। यानी कि एक ही एग्जाम में एक ही क्वेश्चन है और अलग अलग सेट है, लेकिन क्वेश्चन एक ही है, तो बाकी के सेट में मॉरिशस आंसर और एच सेट में अलग आंसर दे दिया गया है, तो एच सेट वालों के साथ तो अन्याय हो जाएगा। तो इसलिए हम बीपीएससी से आग्रह कर रहे हैं कि आप इन चीजों को देखिए और जहां भी गलत आंसर हो गया है उस आंसर को सुधार कीजिए और अभ्यर्थियों के साथ न्याय कीजिए। गलत आंसर पे रिजल्ट जारी नहीं होना चाहिए। जब आप फाइनल आंसर की जारी किए उसमें भी अशुद्धि है, आप खुद उस क्वेश्चन का, आप खुद उस क्वेश्चन का अलग अलग सेट में मॉरिशस आंसर मान रहे हैं और एच सेट में इनमें से कोई नहीं मान रहे हैं, तो आप तो खुद बता रहे हैं कि कोई तो गलती होगा, दोनों तो आंसर सही नहीं हो सकता जबकि क्वेश्चन एक ही है, और दो एक ही क्वेश्चन का अलग अलग आंसर कैसे हो सकता है। इसी तरह अन्य वर्गों में भी इस तरह की बातें हुई है कि कुछ आंसर गलत दिया गया है। तो बीपीएससी से हम आग्रह कर रहे हैं कि बीपीएससी टीआरई थ्री में जहां भी गलत आंसर दिया गया है उन सभी को सुधार किया जाए और सही आंसर पर कॉपी का मूल्यांकन हो, ओएमआर का मूल्यांकन हो और उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी हो, सही आंसर पर मेरिट लिस्ट जारी हो। और सत्तरवीं बीपीएससी में फॉर्म जो भराया जा रहा है उसमें एडिट का एक मौका, सभी चीजों को, सभी सूचनाओं को, सभी विकल्पों को एडिट करने का एक मौका जरूर दिया जाए ताकि।